जिला कुरुक्षेत्र पुलिस ने पशु क्रूरता के अलग अलग मामलों में 15 आरोपी किए गिरफ्तार, तीन ट्रकों में से एक सौ सत्तानवे पशु किए बरामद। जिला पुलिस कुरुक्षेत्र ने दो अलग अलग मामलों में एक सौ सत्तानवे पशुओं को तीन ट्रकों में क्रूरता से भरकर ले जाने वाले 15 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। थाना लाडवा पुलिस की टीम ने दो ट्रकों में से एक सौ अड़सठ पशुओं को क्रूरता से ट्रक में भरकर ले जाने के आरोप में मिक्कू गब्बर, कांता सिंह, राज बब्बर, अमरजीत, राजकुमार, रवि राम, हरप्रीत सिंह, शुभनीत कुमार, जितेंद्र सिंह, गुरमीत सिंह को व थाना सदर थानेसर पुलिस की टीम ने एक ट्रक सहित उनतीस पशुओं को क्रूरता से ट्रक में भरकर ले जाने के आरोप में विनोद कुमार, अमरजीत, टोनी व शहनवाज पुत्र दिलसाद वासी ननौता थाना ननौता जिला सहारनपुर यूपी को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। यह जानकारी देते हुए जिला पुलिस प्रवक्ता नरेश कुमार सागवान ने शुक्रवार शाम को मीडिया को बताया कि 19 अक्टूबर 2023 को पीएसआई विनय कुमार, मुख्य सिपाही गिरिवर व एसपीओ जसविंदर सिंह की टीम गश्त व अपराध की तलाश में रामकुंडी चौक लाडवा पर मौजूद थी। पुलिस टीम ने सूचना के आधार पर दो ट्रक पिपली की तरफ से लाडवा की ओर एक दूसरे के आगे पीछे आते हुए दिखाई दिए तो पुलिस ने नाकाबंदी करके उनको काबू कर लिया। काबू किए हुए दोनों ट्रकों को चेक करने पर ट्रक में से कुल इक्यासी पशु व दूसरे ट्रक में कुल सतासी पशुओं को क्रूरता से ठूस ठूस कर भरा हुआ पाया गया, जिस पर दोनों ट्रक चालकों मिक्कू राम पुत्र पालू राम, अमरजीत पुत्र दर्शन सिंह वासी नग्गल थाना रतिया जिला फतेहाबाद व हेल्परों सहित ट्रकों में पीछे बैठे व्यक्तियों गब्बर पुत्र निक्काराम, कांता सिंह पुत्र महेंद्र सिंह, राज बब्बर पुत्र निक्काराम, राजकुमार पुत्र निक्काराम, रविराम पुत्र पप्पू राम, हरप्रीत सिंह पुत्र चंद्र सिंह, शुभनीत कुमार पुत्र इंद्रजीत सिंह वासी नग्गल थाना रतिया जिला फतेहाबाद, जितेंद्र सिंह पुत्र दर्शन सिंह वासी अहरमा थाना जिला फतेहाबाद, गुरमीत सिंह पुत्र बलदेव सिंह वासी रतिया थाना शहर रतिया जिला फतेहाबाद के खिलाफ पशु क्रूरता अधिनियम के तहत थाना लाडवा में मामला दर्ज करके आरोपियों को मामले में गिरफ्तार किया गया। वह ट्रकों में क्रूरता से भरे हुए पशुओं को मुक्त कराया गया। आरोपियों को अदालत में पेश कर अदालत के आदेश से जमानत पर रिहा कर दिया गया है। एक अन्य मामले में जानकारी देते हुए जिला पुलिस प्रवक्ता ने बताया कि 19 अक्टूबर 2023 को सहायक उप निरीक्षक नरेश कुमार, मुख्य सिपाही बलजीत सिंह, जितेंद्र सिंह, गृह रक्षी कुलदीप सिंह व मनप्रीत सिंह की टीम गश्त व अपराध की तलाश में पीपली लाडवा रोड सिरसमा मोड़ पर मौजूद थी कि पुलिस टीम को गुप्त सूचना के आधार पर बिहोली मोड़ पर नाकाबंदी करके पीपली की तरफ से आते हुए एक कैंटर को काबू किया। पुलिस द्वारा कैंटर को चेक करने पर उसमें से कुल उनतीस पशुओं को क्रूरता से ठूस ठूस कर भरा हुआ पाया गया, जिस पर थाना सदर थानेसर पुलिस की टीम ने कैंटर चालक विनोद कुमार पुत्र बाबू राम वासी नंगल थाना रतिया जिला फतेहाबाद व हेल्पर सहित अन्य व्यक्तियों अमरजीत पुत्र कालाराम, टोनी पुत्र अमरीक सिंह वासी नागल थाना रतिया जिला फतेहाबाद व शहनवाज पुत्र दिलसाद वासी ननौता थाना ननौता जिला सहारनपुर यूपी के खिलाफ पशु क्रूरता अधिनियम के तहत मामला दर्ज करके आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। व ट्रकों में क्रूरता से भरे हुए पशुओं को मुक्त करवाया गया। आरोपियों को अदालत में पेश कर अदालत के आदेश से जमानत पर रिहा कर दिया गया है।
ये रात को सूचना मिली थी और इसमें स्पेशल अभियान के नाका लगाया था। नाके के दौरान दो ट्रकों को पकड़ा है, एक कैंटर है, एक ट्रक है, जिसमें से कुल छोटे बड़े एक सौ अड़सठ पशु हैं, जो पशु क्रूरता अधिनियम और लापरवाही के तहत एफआईआर रजिस्ट्रेशन की गई है। इसमें से हमने 11 आदमियों को अरेस्ट किया है।
जी सर।
ये पशु क्रूरता अधिनियम की धारा 11 के तहत एफआईआर रजिस्ट्रेशन की गई है। को गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे इनको जो कोर्ट में पेश करके जैसे पशुओं को सुपरदारी पर दिया जाएगा।